अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और ये है सुबह का टाइम और इस टाइम जो है हम दाना डालते हैं अपने घर जो बर्ड्स हैं उनको और उनका पानी भी चेंज करते हैं डेली ही और उनके जो बर्तन हैं उनको वॉश करके उनमें पानी डाल कर रखते हैं। ये सुबह का टाइम था और बेटी गई थी स्कूल और मुझे ये टाइम बहुत ही अच्छा लगता है सुबह सुबह। निखरी निखरी सी सुबह होती है और खुशगवार मौसम है आजकल तो और भी सुबह ज़्यादा अच्छी लगती है। और माशाल्लाह से ऑरेंज हमारे बहुत ज़्यादा ही फल फूल रहे हैं और मुझे तो इस दफ़ा इनका साइज़ भी बहुत बड़ा लग रहा है अभी से माशाल्लाह। और अब जब बारिशें रुक जाएंगी और धूप ज़रा तेज़ निकलेगी तो इनमें रस भरेगा तो ये और भी बहुत अच्छे हो जाएंगे ऑरेंज। परिंदों को पानी डालकर जैसे ही अम्मी हटेंगी तो ये नीचे आ जाएंगे दाना चुगने के लिए और ये छलियाँ भी बहुत शौक़ से खाते हैं। और जो है इसके बाद अम्मी दूसरी जगह भी पानी डालेंगी जो हमने ओपन रखा हुआ है और दाना भी डालेंगी और हमारा जो दाना डालने वाला बर्तन है वो भी टूट गया है तो अम्मी अभी ऐसे ही दाना डाल देंगी नीचे। और जी फिर उसके बाद अम्मी चली जाएंगी किचन में क्योंकि ये टाइम जो है बहुत ही ज़्यादा बिज़ी टाइम होता है। और जी फिर मैं उसके बाद चली गई थी भाई के बेडरूम में। अपने बेडरूम की तो मैं रोज़ ही dusting कर लेती हूँ, लेकिन भाई के room की जो है कभी कभी dusting करती हूँ। वैसे तो हमारी मेड आती है, लेकिन ये है कि जब तक ख़ुद ना काम करो तो तसल्ली नहीं होती। तो ये है कि तफसीली dusting कर लूँगी तो मेड आएगी तो वो तो ऊपर ऊपर से करती हैं, इतनी बारीकी से सफाई नहीं करती। वैसे भी हफ़्ते में एक दो दफ़ा तो ख़ुद ही सफाई करनी चाहिए। मैं अपने बेडरूम की भी ख़ुद ही करती हूँ और अब भाई की बेडरूम की भी कर रही हूँ, तो ये है कि एक हफ़्ता तो सुकून से गुज़र जाएगा। मेड तो वैसे डेली ही करती है। ख़ुद काम करो तो अच्छा भी लगता है और दिल भी जो है वो मुतमईन रहता है। बेटी जो है जैसे ही स्कूल जाती है तो फिर मैं कोशिश करती हूँ कि मैं एक दो घंटे के लिए सो जाऊँ, वरना आजकल जो है रूटीन थोड़ी सी चेंज हो रही है तो कभी नींद आती है और कभी नहीं आती। तो इस टाइम मैं एक्टिव होती हूँ तो फिर घर के काम जल्दी जल्दी से कर लेती हूँ।
अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज हम बना रहे हैं lahori paye और आज मैं आपको पाँव की रेसिपी दूंगी, क्योंकि जो है वैसे तो हम सराइकी लोग जो हैं वो अपने तरीके से पाए बनाते हैं, लेकिन आज हम बनाएंगे लाहौर वालों के तरीके से। तो चलें चलती हूँ और आपको रेसिपी देती हूँ lahori paon की।
पाए जो हम बना रहे हैं उनके लिए सब चीज़ें हमने जो है कूट कर रख दी हैं। ये अदरक लहसुन का पेस्ट है और साथ में हरी मिर्चें हैं और साथ में दो टमाटर चाहिए और साथ में ही जो पाए हैं वो हमने चढ़ा दिए हैं। इसमें हम डालेंगे तेज़ पात और साथ में हल्दी, सूखी धनिया कुटी हुई और थोड़ा सा नमक डालेंगे, बाकी हम बाद में भी ऐड कर सकते हैं। और जी दूध हमारा आ चुका है और वो बॉयल भी हो गया है दूध। और अब जो है इतनी देर में पाए गलेंगे, हम इसका मसाला बना लेते हैं। और मसाला हमने अलहदा से बनाना है। ऑयल में जो है तेज़ पात डालना है और और ज़ीरा डालना है और इसके साथ ही इसमें हम ऐड करेंगे प्याज, जो कि हमने चॉपर में, हैंडी चॉपर में चॉप किए हैं प्याज। तो प्याज़ों को हम फ्राई कर लेंगे। और जो ये मसाला बना रहे हैं, ये मसाला बहुत ज़्यादा ही फ्राई होता है। पाए जो बनते हैं उनका मसाला बहुत ज़्यादा ही भूनना पड़ता है। और मैं आपको बता रही थी कि हम सराइकी लोग जो हैं वो पाव में जो है टमाटर नहीं डालते, हम दही से बनाते हैं, लेकिन आज हम क्योंकि lahori तरीके से बना रहे हैं तो इसमें टमाटर भी डालेंगे। ये देखें प्याज जो है वो हमारे थोड़े से ब्राउन हो गए हैं, तो इसमें थोड़ा सा पानी डाला है। पानी डालकर फिर हम थोड़ी सी देर भूनेंगे और इसमें हमने साथ में ही अदरक और लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर दिया था और ये हरी मिर्चें भी डाल दी थी। और हरी मिर्चें और अदरक लहसुन से ये है कि टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और हम मिसालों में पहले डालेंगे लाल मसाला, उसके बाद कुटा हुआ लाल मसाला और उसके बाद हम डालेंगे हल्दी और ये सूखी धनिया डाल रहे हैं, ये भी पिसी हुई हमने डाली है। और साथ में इसमें हम डालेंगे गरम मसाला पिसा हुआ और वो भी हम थोड़ा सा डालेंगे, फिर आखिर में भी हम डालेंगे गरम मसाला। और इन मसालों को अच्छी तरीके से भून लेंगे और बहुत ज़्यादा ही देर भूनेंगे जब तक कि मसाला दानेदार नहीं हो जाता। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर, वो भी हमने हैंडी चॉपर में चॉप कर लिए थे और उनको डालकर फिर भूनेंगे टमाटरों को।
जितना अच्छा मसाला भुना हुआ होगा उतने ही अच्छे पाए बनेंगे। फिर हमने जो है थोड़ा सा पानी ऐड किया है ताकि टमाटर भी अच्छी तरीके से गल जाएं। वैसे हर किसी का तरीका अलहदा अलहदा होता है पाए बनाने का, तो कोई दही नहीं डालते, सिर्फ टमाटर डालकर पाए बनाते हैं। और आज हम दोनों चीज़ें डालकर पाए बना रहे हैं और हमने कवर करके रख दिया है। जब टमाटर गल जाएंगे तो उसके बाद फिर ये हम मसाला और भी भूनेंगे। ये देखें जी, टमाटर भी अब गल गए हैं, तो अब थोड़ी सी देर और भूनेंगे। और भुनाई पे जैसे कि मैंने कहा है डिपेंड करता है, जितनी अच्छी भुनाई होगी उतने ही अच्छे पाए बनेंगे। जितनी देर में मसाला भुन रहा है उतनी देर में हमारे पाए भी गल जाएंगे। और पाए जो हैं वो हमने प्रेशर कुकर में गलाए हैं। बाज़ लोग ऐसे भी चढ़ा कर रख देते हैं या सारी रात जो हैं वो धीमी आंच पर गलाते हैं पाँव को, लेकिन हमें जल्दी थी तो हमने प्रेशर कुकर में बनाए हैं पाए। इसके साथ ही अब इस मसाले में हम ऐड कर देंगे दही और दही डालकर फिर भूनेंगे तो हमारा मसाला फिर रेडी हो जाएगा। और देखिए मसाले को भूनते हुए हमें कितनी देर हो गई है। अब दही डालकर भी हम भून रहे हैं मसाले को। और जो हम मसाला तैयार कर लेंगे तो यही मसाला हम ऐड कर देंगे इन पाव में जो कि हमने गलाए हुए हैं प्रेशर कुकर में। और इसके साथ ही मैं यहाँ पर आपको बता रही हूँ, देखें दही डालकर भी हम भून रहे हैं। और जब ये दही भी भुन जाएगी, दानेदार हो जाएगी, तो उसके बाद ही हम ये मसाला ऐड कर देंगे। इस मसाले को भूनते भूनते हमें काफ़ी ही देर हो गई थी। और जी मसाला हमारा भुन गया है। ये देखें जी मसाला दानेदार हो गया है। हमारे घर में तो पाए बहुत ही शौक़ से खाए जाते हैं, स्पेशल मेरे अब्बू अम्मी तो बहुत शौक़ से खाते हैं पाए और सभी पसंद करते हैं सवाए मेरी बेटी के, तो वो तो सिर्फ़ इसका जो है शोरबा ही खा लेती है। वैसे ये बच्चों को भी खिलाने चाहिए, ये बहुत ही अच्छे होते हैं और हम लोगों को भी महीने में एक दफ़ा ज़रूर बनाने चाहिए पाए। डेली तो नहीं, रोज़ रोज़ तो अच्छे नहीं लगते, रोज़ रोज़ खाना सेहत के लिए भी अच्छा नहीं है, लेकिन यह है कि महीने में एक दो दफ़ा बना लें तो ज़्यादा बेहतर है। और साथ में ये देखिए जी पाए हमारे गल चुके हैं और पाए इतनी अच्छी तरीके से गले हुए होने चाहिए कि जो पाँव की बोटी है वो हड्डी से अलहदा होनी चाहिए।
अच्छा जी, इसी में हम ये वाला जो मसाला है जो हमारा रेडी हो चुका है वो डाल देंगे और साथ में दिखा रही हूँ कि पाए हमारे कितने अच्छी तरीके से गल गए हैं। और ये मसाला डालकर फिर हम कुछ देर के लिए इसे रखेंगे हल्की आंच पर। और जब हमारा सालन गाढ़ा हो जाएगा तो तब हम उतार लेंगे। वैसे हमने इस दफ़ा जो पाए हैं वो इतने ज़्यादा गाढ़े नहीं उतारे थे, क्योंकि जो lahori paye होते हैं वो ऐसे पतले पतले से ही उसका शोरबा होता है, पतला पतला सा। वैसे खाए हुए भी हैं हमने लाहौर के पाए, वो मशहूर जो हैं उनका नाम भी मुझे याद नहीं है, लेकिन वो प्यालों में डाल कर देते हैं और उनका जो शोरबा होता है वो बहुत ही पतला पतला सा होता है और लोग ऐसे घोंट भर भर कर पी रहे होते हैं और बहुत ही टेस्टी होता है। अच्छा जी, ये मैं साथ में दिखा रही हूँ। अब हो रहा है हमारा सालन गाढ़ा। हम थोड़ा सा गाढ़ा करेंगे, ज़्यादा नहीं। और इस पर हमने डाला था नमक, क्योंकि नमक था हमारा बहुत ही कम, तो आप अपनी मर्ज़ी से ऐड कर सकते हैं।
आप लोग जो हैं हस्ब ज़ायका नमक डालिएगा, जैसे आप लोगों को पसंद है। और हमारा नमक फीका था तो हमने ऐड किया था। अच्छा जी, सालन हमारा हो गया है रेडी और इसे डालते हैं बाउल में। और ये देखें जी, खाना हमारा रेडी हो गया है।
पाए जितने देखने में अच्छे लग रहे हैं उतने खाने में भी बहुत ही मज़ेदार थे। और आप भी बनाइएगा इसी तरीके से पाए। ओके जी, अब मैं चाहती हूँ इजाज़त। इंशाअल्लाह ताला आपको मिलूँगी नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।